हरियाणा के राजनीतिक पार्टी इंडियन नेशनल लोकदल ने लिया बड़ा फैसला। पार्टी ने सांसद दुष्यंत चौटाला व दिग्विजय चौटाला को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाया है। इनेलो ने दुष्यंत व दिग्विजय की पार्टी से सदस्यता बर्खास्त कर दी है। इनेलो ने दोनों ही नेताओं पर अनुशासनहीनता का आरोप लगाया और कारण बताओ नोटिस जारी किया था। नोटिस के जवाब के बाद पार्टी को फैसला लेना था कि दोनों को पार्टी में रखा जाए या नहीं। इनेलो के नेताओं के परिवार में पैदा हुए अंतरकलह ने पार्टी को इस मुकाम पर पहुंचा दिया जिससे पार्टी दो युवा व दिग्गज नेताओं को बाहर निकालने का फैसला लेना पड़ा। सांसद दुष्यंत चौटाला ने अनुशासनहीनता के आरोपों को लेकर दादा से सबूतों की मांग की थी। उन्होंने कहा कि पार्टी ने जो नोटिस उन्हें दिया है उससे वे आहत हैं और मानसिक वेदना से गुजर रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि इस नोटिस के साथ ही मुझे तथ्यों, वीडियो रिकॉर्डिंग से भी अवगत करवाया जाए, इसलिए एक सप्ताह की समय सीमा में नोटिस का जवाब नहीं दिया जा सकता। उन्होंने नोटिस पर चौदह दिन की मोहलत की मांग की थी। वहीं उनके द्वारा गोहाना रैली की वीडियो रिकॉर्डिंग मामले में घमासान और तेज हो गया था। वहीं इस पूरे प्रकरण के बाद दिग्विजय चौटाला का बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि 5 नवंबर को अजय चौटाला जी पैरोल पर बाहर आ रहे हैं और कोई बड़ा फैसला लिया जाएगा। दिग्विजय चौटाला ने बताया कि पार्टी में जो कुछ हुआ उस दौरान जिन लोगों ने भी गलत बयान दिए हैं, सवाल उठाए हैं, उन सब चीजों को मद्देनजर ध्यान में रखकर चर्चा की जाएगी। जो कुछ भी हुआ है उस पर विस्तार से चर्चा की जाएगी। जो लोग उनके चाहने वाले हैं वह भी आकर अपनी बात सामने रखेंगे और कुछ बड़ा फैसला लिया जा सकता है। वहीं यदि हम बात करें हरियाणा में वर्तमान राजनीतिक परिवेश को लेकर के, जिस प्रकार से सांसद दुष्यंत चौटाला की जनसभाओं में भारी भीड़ उमड़ रही है, जनता का मूड यह बता रहा है कि लोकप्रियता के मामले में दुष्यंत चौटाला सबसे लाडले नेता हैं। अगर इनेलो प्रमुख ओम प्रकाश चौटाला ने यह कठोर निर्णय लिया है तो इनेलो के खात्मे का फैसला साबित होगा। दुष्यंत के बिना इनेलो और बसपा गठबंधन सत्ता की रेस से बाहर होगा। जिस प्रकार कांग्रेस के नेताओं को उनकी खेमेबाजी की तरह जनता का समर्थन दूर हुआ है, अगर कांग्रेस के नेताओं ने सामूहिक रूप से मिलकर चुनाव नहीं लड़ा तो कांग्रेस भी खिंडमिंड हो जाएगी। वहीं हम बात करें सांसद दुष्यंत चौटाला की बढ़ती हुई लोकप्रियता को लेकर के, आज हरियाणा प्रदेश के समस्त युवा, चाहे वो किसी भी दल से संबंध रखते हैं, आज दुष्यंत चौटाला के प्रति वो सॉफ्ट नजर आ रहे हैं। उनके दिलों में दुष्यंत को लेकर के एक सॉफ्ट कॉर्नर सहज देखने को मिल रहा है। जिस प्रकार दुष्यंत की सभाओं में नारे लगाए जा रहे हैं, युवाओं की भीड़ उमड़ रही है, वो हरियाणा की राजनीति में निश्चित तौर से एक बदलाव का संकेत है और आने वाला समय हरियाणा के राजनीतिक हलकों में, हरियाणा की सियासत में एक निश्चित बदलाव का पर्याय साबित होगा। जिस प्रकार से इनेलो पार्टी में उठापटक को लेकर के आए दिन नित्य दिन नए बयान जारी हो रहे थे, उसको लेकर के आज एक संशय समाप्त हो गया है। दिग्विजय व दुष्यंत का पार्टी से निष्कासन नई रणनीति, भावी रणनीति का आगाज होगा। जैसा कि मीडिया में खबरें आ रही हैं, 5 नवंबर को राष्ट्रीय महासचिव अजय चौटाला जी जो जेल से बाहर आ रहे हैं, पैरोल पर आ रहे हैं, 14 दिन की उनको पैरोल मिली है। 18 जनपथ पर एक कार्यकर्ता सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा और उसी सम्मेलन के दौरान दुष्यंत चौटाला की भावी रणनीति पर योजना बनाई जाएगी, चर्चा की जाएगी और कोई बड़ा फैसला भी लिया जा सकता है। इंतजार रहेगा हरियाणा प्रदेश वासियों को दिवाली के इस पर्व पर क्या भूचाल आएगा हरियाणा के राजनीति में और जिस प्रकार से कयास लगाए जा रहे हैं दुष्यंत चौटाला को लेकर के नई पार्टी बनाई जाएगी और यह पार्टी निश्चित तौर से हरियाणा में अन्य दलों की नींद उड़ाने का काम करेगी। हम आपको बता दें कि मात्र 4 साल के सांसद कार्यकाल के दौरान दुष्यंत चौटाला न केवल हरियाणा प्रदेश में अपितु देश की सबसे बड़ी पंचायत लोकसभा में अपनी प्रखर व्याख्यानों से और अपनी आवाज से और जनहित के मुद्दे उठाने से इतने प्रसिद्ध हो चले हैं कि आज भारतीय संसद में भी दुष्यंत चौटाला का नाम सम्मानित सांसदों के तौर पर लिया जाता है। हम आपको बता दें कि हरियाणा के राजनीति में यह जो भूचाल आया है, यह न केवल इनेलो पार्टी की आपसी इस लड़ाई को लेकर के है, बल्कि हरियाणा की जनता को एक नया विकल्प मिलने जा रहा है। जो लोग भाजपा, कांग्रेस व अन्य दलों से नाराज नजर आ रहे थे, उनको एक अवसर मिलेगा। दुष्यंत के नेतृत्व में युवा जहां संगठित होकर दुष्यंत को मुख्यमंत्री की दौड़ में सिद्ध कर चुके हैं, आया सीएम आया के नारों से दुष्यंत का स्वागत किया जा रहा है। उसी को लेकर के हरियाणा प्रदेश के युवा व हरियाणा प्रदेश के लोगों को एक विकल्प मिल रहा है। दुष्यंत की नई पार्टी की घोषणा होगी, क्या रणनीति रहेगी, इसका खुलासा तो 5 नवंबर को 18 जनपथ पर होने वाली जनसभा में लिया जाएगा। तब तक इंतजार रहेगा। हरियाणा की राजनीति के जानने वाले विश्लेषकों का मानना है कि दुष्यंत की छवि एक ऐसे जुझारू नेता की है जो निश्चित तौर से हरियाणा की राजनीति में परिवर्तन करने में।